अलो दोस्तों इस वीडियों बात करने जा रहे हैं एपल आइफोन 11 के बारे में करेंगे इस वीडियो में इसकी अनवाप्सिंग देंगे फुल रिव्यू देखते हैं क्या कुछ खास दिया है एपल वारों ने अपने आइफोन 11 में तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कोमेंट शेयर करना ना बोले और चल पर नहीं हो तो चल को कर दें सब्सक्राइब चली गाइस करते हैं वीडियो को शुरूर आफिल अब ही बात करते हैं अनबॉकसिंग एक्सपिरियन्स की तो शब्सक्राइब भॉक्स magnificent etme मैं अउनबॉक्सिंग देखनेगें इसका प्राइज है तो करते हैं हम अनबॉक्स इसे फाइनली बॉक्स को खोलते हुए हमें सबसे पहले देखने के लिए मिल जाता है बाइट कलर में एपल आइफोन 11 इसे रखते हैं फिलाल के लिए साइड में और अंदर हमें देखने के लिए मिल जाता है कुछ शेक्षन इस ह criticize इसिम ट्रे को ओपन करने वाईपल की तरफ से चार्जिंग आप को नहीं मिलता है वाल को भारसे लेँडा पड़ेगा तो बॉक्स को रखते हैं इस बात करते हैं इस brand new apple iphone 11 के बारे में करते हैं इसे वूट और तब तक बात करेंगे इसके design के बारे में तो हमें यह aluminium frame design में आता है इसकी side यहां पर हमें silent mode को on और off करने के देखने के लिए मिल जाता ह। आपको बता दो कि यहां पर silent mode off हो गया और this mode on हो गया, side में देखें तो power off and power on का बटन dual camera setup देखने के लिए मिल जाता है और यहां पे side में flash देखने के लिए मिल जाती है और इसके side में आएं तो हमें इदर sim slot की बात करें तो single sim tray slot देखने के लिए मिल जाता है लेकिन चिंता करने की बात नहीं है e-sim की help से हम इसमें dual sim यह dual sim को sport करता है तो एक बहुत अच्छी बात है कि हमें e-sim देखने के लिए मिलती है उपर की तरफ जाएं तो उपर की तरफ हमें यह सिर्फ aluminium frame देखने के लिए मिलती है उपर की तरफ हमें कुछ भी देखने के लिए नहीं मिलता है नीची की तरफ पारे में तो वह में डिस्पले देखने के लिए मिल जाती है 6.1 LCD स्क्रीन और जो कि मैं बात करूं जितनी भी LCD स्क्रीन देखी है उससे मिर को यह बैटर क्वालिटी की लगी LCD स्क्रीन रेजुलीशन की बात करें हम इसमें तो 720p से ज्यादा हमें रेजुलीशन देखने के लि पर मिल जाती ही छोटी सी नौच और इसमें मिल जाता हमें फ्रंट कैमरा को भी थोड़ा इंप्रूब किया गया है प्रंट केमरा को सब्सक्रीन प्रफिसों का मीघा मिल जाताが अरब नहीं बताए आपको इसी ब्रैंड न्यू एपल ऐपन 11 जिसकी बार वालों की तरफ से इसमें आगे और पीछे जो है टफेश्ट ग्लास देखने लिए मिल जाता है अब नास सिर्फ फिसल के नीचे गिर जाए तो कुछ रखास नहीं बहुत सकते कि तूट जाएगा नहीं तूटेगा और मतलब जितना की इन्होंने दी है स्क्यूर्टी उसी साथ से तो नहीं तू एक चिपसेट एपल वालों की तरफ से जो कि इसकी प्रफॉर्मेंस की बात करें तो खैर एफ डॉलर्ब जो था किसी से कम नहीं था लेकिन अभी जो की एट डॉलर्ब था उससे 30% इंप्रूब करके इन्होंने एट अटरिंग बेज दिया है फिल प्रफॉर्मेंस की बात क और दूसरे कैमरे के बारे में बात करें वह भी हमें में जाता है ट्रॉलर्म मेंगा पिक्सल का अल्टरा वाइट कैमरा तो कुछ पिच्छ जो आपको इस स्क्रीन पे दिखा रहा होगा जो कि मैंने इसी एपल आइफोन 11 से शूट की है और वीडियो मैं आपको अभी कर सकते हैं जो आपको मैं आपी वीडियो शूट करके दिखाऊंगा मैं फ्रंट कैमरे से शूट कर रहा हूं इसी फोन से 4K60 एपीस पे तब देख सकते हैं इसकी क्वाइलिटी और नीचे कुमेंट बॉक्स में मैं को जूर बताएं कि क्या है इसकी फ्रंट कैमरा की वीडि और नीचे की तरफ तो जो की फेस आईडी लॉक है इसका वह भी इन्होंने बहुत ज़्यादा इंप्रूब किया हुआ है जैसे क्या कामरा की तरफ देखूंगा तो यह ओपन कर देगा जिल्दी से जिल्दी एक और फिर से पावर बाटन करते हैं और फिर से आउन करते हैं अब देशकते हैं कि इतनी जल्दी ओपन कर रहा है फोन को तो आप अराम सी फोन को ओपन करके फिर चला सकते हो तो स्क्योर्टी सिस्टम में भी मेरे को ब्रूमेंट लगी एपल एट थर्टिन आयोस की तो आप बताए नीचे कमेंट बॉक्स में कि आपको कैसी लगी इसकी और स्क्योरण सीस्टम के बारे में काधर उपार से तेको कि साई वेड़े theor जह से थोड़न Ext bizarre कर देगा इसकी performance के बारे में परफोमेंस जो ios13 के साथ बहुत िoperationज्फ ज diffusion हो जाती है बहुत ज्याब अच्छी देखने के लिए मिल जाती है जाए आपढालेस की आगे है तो ऐसे हम बोल सकते हैं कि डैनार का एक ससर लेकर आया है जो कि इसका प्राइज है वह भी बहुत ज़्यादा इंप्रूव हुआ है आइफोन तैन आर से तो आल इन आ यही थी कहानी सारी एपल आइफोन 11 के बारे में अब बात कर लेते हैं इसके प्राइज के बारे म है वह हमें देखने के बिल जाता है 50,000 में और इसके बाद जो इसका 6GB प्राइज के बिल जाता है 56,000 में जो इसका सबसे बिगर वेरिट है 8GB RAM 256GB और साथ वह मिल जाता है 67,000 में तो अगर आपको इसे चैक आउट है अबाय करना हो तो इसका लिंक में नीचे दिस्क्रिप् है 25,000 में जाता है 31,000 में जाता है दिस्क्रिप्ण आपको इसका लिए जाता है 25,000 में तो इसका आपको इसका 7GB RAM